आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए बीएससी बीकॉम के जो फर्स्ट सेमेस्टर में co-curricular यानी कि अनिवार्य प्रश्न पत्र की परीक्षा होती है, जिसका नाम है food nutrition and hygiene, उसी से जुड़े most important question and answer के बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, यदि आपकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो food nutrition and hygiene है, ठीक है, ये पूरा का पूरा चार यूनिट में डिवाइड, यानी कि आपकी परीक्षा में चार यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो चार यूनिट से जुड़े जो क्वेश्चन आएंगे, इसमें से पहली यूनिट से जुड़े क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया, वीडियो बना दी, परसों बनाई थी, ठीक है। और सेकेंड यूनिट से जुड़े क्वेश्चन की जो वीडियो हमने सुबह बता दी है, ठीक है। और जो ये थर्ड यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आज की इस वीडियो में होंगे, ठीक है। और आने वाले दिनों में हम थर्ड यूनिट कल तक वो भी कवर करा देंगे, ठीक है। तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। तो चलिए आते हैं second you sorry third unit से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की ओर। तो पहला प्रश्न है कि विकास का अर्थ बताइए, ठीक है। तो विकास का अर्थ आपको बताना है कि कौन सा सही उत्तर होगा, ठीक है। तो विकास का यहाँ पर वृद्धि होना, फिर परिवर्तन होना है, फिर प्रगति होना, या फिर उपरोक्त में से सभी। अगर विकास के नज़र से देखा जाए तो इसका जो अर्थ होता है विकास का, वो वृद्धि भी होता है और प्रगति भी होता है, परिवर्तन भी होता है, लेकिन तीनों का मतलब अलग-अलग भी होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। आपको कहीं पर रिसर्च करेंगे तो वहाँ पर आपको उत्तर शायद आपको परिवर्तन मिलेगा, लेकिन मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, क्योंकि भैया विकास का अर्थ वृद्धि भी होता है, प्रगति भी होती है, परिवर्तन भी होता है। विकास का मतलब ये हो कि मान लीजिए कि आप एग्जाम्पल के रूप में आप मुंबई शहर गए थे आज के दस साल पहले, ठीक है। कब गए थे? आज के दस साल पहले, ठीक है, यानी कि दो हज़ार मान लीजिए कि आप तेरह में गए थे और अब आप दो हज़ार तेईस में या फिर चौबीस में मुंबई गए, ठीक है। तो आपने जब दो हज़ार तेईस सॉरी आप दो हज़ार जब तेरह में मुंबई गए थे तो आप लोगों को शायद वहाँ पर छोटी-छोटी बिल्डिंग या फिर सड़कें टूटी-फूटी मिली होंगी, ठीक है। लेकिन जब आप दो हज़ार तेईस और चौबीस में मुंबई गए तो आपको बड़ी-बड़ी बिल्डिंग देखने को मिली और वीआईपी रोड देखने को मिली, ठीक है। तो आपको क्या लगेगा? आप यही तो कहेंगे कि इस शहर में विकास हुआ, वृद्धि हुई, पहले से परिवर्तन हुआ, प्रगति हुई, तो ये वही वाला विकास है, इस तरह समझ लीजिए, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि विकासात्मक कार्य की असफलता के लिए उत्तरदायी कारक कौन सा है इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। अब सी इसलिए होगा क्योंकि विकासात्मक कार्य की असफलता के लिए जो उत्तरदायी है वह है उपयुक्त अवसर प्राप्त ना होना, यानी कि जिस हिसाब से आपको अवसर मिलना चाहिए, चांस मिलना चाहिए, वो आपको मिल नहीं रहा है, ठीक है। और दूसरा है वांछित अभिप्रेरणा प्राप्त ना होना, यानी कि आपको किसी से इंस्पिरेशन ना मिलना, किसी से आपको प्रेरणा ना मिलना, ठीक है। तो ये होता है दूसरा असफलता का कारण, ठीक है, उत्तरदायी कारक।
अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो आपको उसको समय रहते अगर आप नहीं करते, जब आपको अवसर मिल रहा तब नहीं कर रहे हैं, बाद में कर रहे हैं, तो क्या फ़ायदा उसको करने से, ठीक है। तो ये दो प्रमुख असफलताएं हैं, उसके तो कारक हैं, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा ए भी है और बी भी है, इसलिए सही उत्तर यही होगा, ठीक है। और इस वीडियो में हम आप लोगों को बता दें कि इस वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर तो आपको बता ही रहे हैं, साथ साथ में इस वीडियो में हम आप लोगों को परीक्षा में पास होने की जो ट्रिक्स होती है, टिप्स होती है, वो भी बताएंगे। अगर आप सिर्फ एक दो वीडियो देखकर परीक्षा देने जा रहे हैं या फिर आज आप पहली वीडियो ये देख रहे हैं तब परीक्षा देने वाले हैं कल परसों, ठीक है, तो आप बिना पढ़े यानी कि कम पढ़ाई करके भी परीक्षा में पास होने तक का नंबर ला सकते हैं। तो वो हम आपको टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे, लेकिन वो वीडियो के लास्ट में या फिर मध्यम में कभी भी बता सकते हैं। लेकिन इसके लिए पहले आप वीडियो पूरा देखते रहिए, पहले जान तो लीजिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है, वो जान लीजिए, ठीक है। तो अगला प्रश्न है कि भैया बाल विकास को प्रभावित करने वाले तत्वों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण किस तत्व का है, ठीक है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि कोई बालक है, ठीक है, और उसका जो विकास है यानी कि वो एक साल से दो साल या फिर उसकी जो चेहरा है, जो फेस है, जो हाइट है, किस हिसाब से बढ़ रही है, ठीक है, वो सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण तत्व है वो कौन सा है, किस हिसाब से उसकी जो वृद्धि है या फिर उस किस हिसाब से बालक का जो विकास है, ठीक है, वो हो रहा है, और उस वो कौन से प्रमुख या फिर महत्वपूर्ण तत्व हैं इन ऑप्शनों में से। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसमें जो बालक के या फिर बच्चे के बाल विकास को प्रभावित करने वाला जो तत्व है वो है वंशानुक्रम। बाकी ये सब रोग वृद्धि ये सब रॉन्ग है। वंशानुक्रम एवं वातावरण। वंशानुक्रम का मतलब ये होगा कि जैसे आपका वंश है, जैसे कि आपके बाबा जी थे, दादाजी थे, फिर आपके पिताजी, फिर आप हुए हैं, ठीक है, तो उसी हिसाब पे जिस हिसाब पे उनकी हाइट थी, जिस हिसाब पे उनका फेस था, कुछ ना कुछ आपके अंदर उसके कुछ गुण होंगे, कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। और वातावरण का मतलब ये हो गया कि आप अच्छे वातावरण में अपना जो बचपन है वो गुजार रहे हैं, या फिर पढ़ाई आपके घर में है, या फिर मान लीजिए एग्जाम्पल के रूप में आपके घर में बचपन में आप जब थे या फिर बच्चे जो होते हैं उनको शिक्षा मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है, वो सिर्फ स्कूल के भरोसे हैं या फिर स्कूल भी नहीं जा रहे हैं, या वो किस वातावरण में उनको खेलने को दिया जा रहा है फिर नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह के बहुत सारे वातावरण होते हैं, ठीक है। अगर बच्चा अच्छा वातावरण में रहेगा तो उसको अच्छे संस्कार मिलेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर घर में फैमिली वाले जो अच्छे से बात करेंगे, अच्छे से रहेंगे, अच्छे से खाएंगे, अच्छे से पहनेंगे, तो बच्चा भी उसी तरह सेम पैटर्न फॉलो करेगा। अगर घर पे जो वातावरण ही ख़राब है कि गाली गलौज या फिर उस तरह की बातें होती हैं, ठीक है, और साथ साथ में पढ़ाई पे कुछ ध्यान नहीं दिया जाता, तो बच्चा भी उसी वातावरण में रहेगा और वैसे वो भी जाएगा, ठीक है, अनएजुकेटेड रह जाएगा। तो ये बात हो गई यहाँ पर, ओके। अगला प्रश्न है कि भैया वंशानुक्रम के वाहक होते हैं कौन? तो वंशानुक्रम के जो वाहक होते हैं, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है।
सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, अगर आपको मालूम तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दे सकते हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा मेरे अनुसार डी होगा, क्योंकि जीन्स ग्रंथियाँ ये सभी वंशानुक्रम के वाहक होते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा सर्च करेंगे तो आपको उत्तर मिलेगा जीन्स, ठीक है, ओके, लेकिन मेरे अनुसार डी रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जन्म के बाद विकास को कितनी अवस्थाओं में बांटा गया है। जब बच्चे का जन्म होता है तो उसके कुछ विकास की अवस्थाएं होती हैं, ठीक है, तो उस जन्म के बाद जो बच्चा होता है या फिर, ठीक है, तो उसको कितनी अवस्थाओं में डिवाइड कर दिया जाता है वो आपको बताना है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, याद रखेंगे। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, छः अवस्थाओं में कैटेगराइज किया गया है, यानी कि छः अवस्थाओं में उसको विभाजित किया गया है, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि शैशवावस्था की उम्र क्या होती है। आपने सुना होगा कि शैशवावस्था बहुत आती है, तो ये जो शैशवावस्था होती है ये कितने दिन की होती है या फिर इसकी उम्र क्या होती है, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें इसका सही उत्तर हो जाएगा जब बच्चा पैदा होता है और दो वर्ष के बीच की जो उसकी उम्र होती है, आयु होती है, उसको शैशवावस्था के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखेंगे। और अगला प्रश्न है कि पूर्व बाल्यावस्था की उम्र क्या होती है। तो पूर्व बाल्यावस्था की जो उम्र होती है, याद रखेंगे, जीरो से छः, यानी कि जब बच्चा पैदा होता है और जब वो छः साल का हो जाता है और जीरो से लेकर छः साल के बीच की जो बच्चे की उम्र रहती है उसको हम बाल्यावस्था के नाम से जानते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। और अगला प्रश्न है कि माता के दूध में क्या पाया जाता है। इन ऑप्शनों में से जो बच्चे की माँ होती है, ठीक है, उसके दूध में क्या पाया जाता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें उसमें भाई वसा भी पाई जाती है, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल भी पाया जाता है, खनिज एवं विटामिन भी पाई जाती है, इसलिए सही उत्तर इसका डी हो जाएगा, इनमें से सभी। ओके, अगला प्रश्न है कि बच्चों में हीमोग्लोबिन का स्तर कितना होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो बच्चों में हीमोग्लोबिन का जो स्तर होता है वो होता है बारह से चौदह ग्राम, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि एनीमिया के कितने प्रकार देखने को मिलते हैं। तो एनीमिया के जो प्रकार देखने को मिलते हैं उनकी संख्या आपको बतानी, महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, तो ध्यान रखेंगे। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, दो प्रकार देखने को मिलते हैं, ठीक है, ए नंबर सही उत्तर होगा, टिक कर लीजिएगा आप भी, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है। तो ध्यान रखेंगे मनुष्य में क्रोमोसोम की जो संख्या होती है वो होती है तेईस जोड़े होती है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान देंगे इस पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि वंशानुक्रम का नियम दिया था या फिर वंशानुक्रम का नियम दिया गया किसके द्वारा, कौन से विद्वान के द्वारा दिया गया है, ठीक है। तो ये जो वंशानुक्रम का नियम दिया गया है मेंडल के द्वारा दिया गया है, सही उत्तर ए हो जाएगा, ठीक है। आपने कहीं मुंडल भी देखा होगा, यानी कि जैसे ये मेंडल लिखा ऐसे भी आपने देखा होगा, तो वो दोनों एक ही है, ठीक है, याद रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि संपूर्ण गर्भकालीन अवस्था लगभग कितने दिन की होती है? अगर दिन की बात की जाए तो, ठीक है, तो संपूर्ण गर्भकालीन अवस्था लगभग, ठीक है, 280 दिन की होती है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, किस विकास की गति गर्भकालीन अवस्था में तीव्र होती है? ठीक है, किस विकास की गति गर्भकालीन अवस्था में तीव्र होती है, सबसे ज़्यादा होती है मतलब। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शारीरिक, मतलब आप लोग देखते हैं पेट निकलने लगता है, ठीक है, तो वो बात हो रही है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गर्भावस्था में शारीरिक भार तेजी से किस अवधि में बढ़ता है? ठीक है, मतलब कि किस महीने में जब महिला प्रेग्नेंट हो जाती है तो किस अवस्था में जो उसका शरीर का भार है वो बढ़ता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे तीसरे माह के बाद, एक दो महीने में तो कुछ नहीं, पर तीसरे माह जब शुरू होगा उसके मतलब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ही देखने को मिलता है, ठीक है, उसमें शरीर में मतलब कि चेंजेस। अगला प्रश्न है कि अंडाणु परिपक्व होते हैं कितने दिन में? तो अंडाणु जो परिपक्व होते हैं वो होते हैं 28 दिन में, ये आप सभी को जानकारी होनी चाहिए, ध्यान रखेंगे। अगला है कि नवजात अवस्था है कौन सी इन ऑप्शनों में से? तो नवजात अवस्था जो है वो है, ठीक है, असमायोजन, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है और ये भी महत्वपूर्ण, अंडाणु परिपक्व होता है 28 दिन में, याद रखेंगे। अगला है कि प्रश्न की अभिवृद्धि को कोशिकीय वृद्धि के अर्थ में किसने प्रयुक्त किया है, कौन से विद्वान ने? ठीक है, तो उनका नाम है फ्रैंक विद्वान, ठीक है, फ्रैंक एक विद्वान है जिन्होंने अभिवृद्धि को कोशिकीय वृद्धि के अर्थ में प्रयुक्त किया है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वृद्धि पर कौन सी विशेषता लागू नहीं होती है इन ऑप्शनों में से? तो उस व्यवस्था का मतलब कि विशेषता का नाम है वृद्धि को स्पष्ट इकाई में मापना संभव नहीं है, यही एक ऐसी विशेषता है जो वृद्धि पर लागू नहीं होती, बाकी सभी लागू होती। अगला प्रश्न है कि विकास प्रक्रिया इतना महत्वपूर्ण इग्नोर करेंगे। अगला प्रश्न है कि शिशु के दांत को स्वस्थ रखने के लिए किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है? जब बच्चा होता है तो उसके जब दांत निकलते हैं तो किस पोषक तत्व की आवश्यकता होती है वहाँ पर, ताकि उसके दांत जो है स्वस्थ रहे, क्लीन रहे? सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कैल्शियम, ठीक है। अगला है कि नवजात शिशु का आहार कैसा होना चाहिए? तो नवजात जो मतलब बच्चा जो होता है, ठीक है, उसका जो आहार होना चाहिए वो होना चाहिए माँ का दूध, ठीक है। आप सभी को मालूम है कि माँ का दूध बच्चे को नाइन मंथ तक ज़रूर दिया जाता है, ठीक है। हालांकि ज़्यादा दिन तक दिया जाता है लेकिन नौ मंथ तक तो ज़रूर दिया ही जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जन्म के समय परिपक्व शिशु का औसत भार होता है। तो जन्म के समय जब बच्चे की जो भार होता मतलब वजन होता वो कितना होता आपको बताना, ठीक है। तो सही इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, तीन किलो से साढ़े तीन किलोग्राम होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शिशु को अर्ध ठोस व ठोस आकार किस समय देना चाहिए, ठीक है। शिशु को अर्ध ठोस व ठोस आकार किस समय देना चाहिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सात से आठ माह के बाद, ठीक है। अगला कि अस्थियों के निर्माण तथा मजबूती के लिए क्या आवश्यक होता है, यानी कि आपकी जो शरीर की हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, और जो आपकी जो बॉडी होती है उसके मजबूती के और निर्माण के लिए कौन सी चीज़ आवश्यक होती है इन ऑप्शन में से, ठीक है। तो हालाँकि होती तो सभी चीज़ है, लेकिन सबसे ज़्यादा की बात करें तो कैल्शियम, ठीक है। अगला है कि माँ के दूध में, ठीक है, कोलोस्ट्रम का प्रवाह शुरू के कितने दिन तक रहता है। माँ के दूध में कोलोस्ट्रम का जो प्रभाव, प्रवाह, प्रवाह मतलब निकलता है जो, ठीक है, वो शुरू के, ध्यान रखेंगे, शुरू के कम से कम पाँच से छः दिन तक होता है, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि गाय के दूध में माँ के दूध की अपेक्षा प्रोटीन और कैल्शियम कितने गुना अधिक होता है, बहुत महत्वपूर्ण है प्रश्न, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, तो ध्यान रखेंगे तीन गुना अधिक होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला है कि माँ का दूध बच्चे के लिए सर्वोत्तम है क्योंकि इसे, ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि इससे क्या होता है, ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, संक्रामक रोग नहीं होते हैं, ठीक है। माँ का दूध बच्चे के लिए सर्वोत्तम है क्योंकि संक्रामक रोग नहीं होते हैं इससे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एक वर्ष तक के शिशु को विटामिन सी की कितनी मात्रा देनी चाहिए, तो याद रखेंगे, ठीक है, पैंतीस मिलीग्राम, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि एक से तीन वर्ष के बालक को प्रतिदिन कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है, एक से तीन वर्ष के बालक के, ध्यान देंगे, ठीक है, तो उसको जो आवश्यकता होती है वो होती है, ठीक है, बारह सौ चालीस कैलोरी, ठीक है, सी नंबर। अगला है कि शैशवावस्था जन्म से दो सप्ताह तक चलती है और उसके बाद बचपना अवस्था प्रारंभ हो जाती है जो दो वर्ष तक चलती है। यह विचार निम्न में से किस विद्वान ने कहा है, ठीक है। तो ये जो मत है, ये जो कहा गया, ये हॉर्कलॉक, ठीक है, हरलॉक एक प्रमुख विद्वान है, ठीक है, इन्हीं के द्वारा यह कहा गया था, ओके। अगला प्रश्न है कि यदि बच्चे के आहार को पशु, ठीक है, प्रोटीन से मुक्त रखने की आवश्यकता है तो कौन सा फार्मूला सहायता कर सकता है, तो यहाँ पर जो कर सकता है उसका नाम है सोया आधारित फार्मूला, ओके। अगला प्रश्न है कि बालक के सभी दूध के दांत किस आयु में आ जाते हैं, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपकी जानकारी के लिए बता दें ये क्यों ऐसा है, ध्यान से सुनेंगे, पहले पहले सुन लीजिए। इसका सही उत्तर इसलिए होगा क्योंकि सभी बच्चों में अलग-अलग टाइम लगता है, ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। अगला है कि गर्भावस्था के समय स्त्री में कौन से परिवर्तन होते हैं, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें ठीक है, उसमें शारीरिक व मानसिक दोनों परिवर्तन होते हैं, इसलिए सही उत्तर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि साधारण स्त्री की अपेक्षा गर्भवती की कैलोरी मांग कितनी अधिक होती है। ठीक है, मतलब जब एक साधारण औरत रहती तो कोई बात नहीं, जब गर्भवती हो जाती तो वो कितनी कैलोरी उसको ज़रूरत होती है। ठीक है, कितनी कैलोरी की, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा तीन सौ। अगला है कि गर्भावस्था का तीसरा प्रमुख लक्षण कौन सा है? तो गर्भावस्था का जो तीसरा प्रमुख लक्षण है जो कि सिस्टम में लागू किया गया था, ठीक है, और एक सिस्टम में बनाया गया है, तो उसका नाम है बार बार पेशाब आना। ठीक है, गर्भावस्था का तीसरा प्रमुख लक्षण है। अगला प्रश्न है कि गर्भावस्था का उचित समय माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आप सभी जानते भी होंगे, चलिए नहीं जानते तो हम बता दे रहे हैं, सही उत्तर हो जाएगा तीसरे माह से शिशु के जन्म तक। ठीक है, तीसरे माह से शिशु के जन्म तक गर्भावस्था का उचित समय माना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि गर्भावस्था में गर्भधारण से दो सप्ताह के समय की अवस्था को क्या कहते हैं? ठीक है, तो उस अवस्था को कहा जाता है डिम्बावस्था। याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। ठीक है, अगला प्रश्न कह रहा है कि गर्भावस्था में कम क्रियाशील स्त्री को कितनी अतिरिक्त मात्रा में प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसको सत्रह ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न है कि प्रसव पूर्व पोषण, प्रसव पूर्व पोषण में दिनों की संख्या निर्धारित की गई है, कितनी निर्धारित की गई है? चलिए बताइए अगर आपको मालूम है तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर जीरो से अस्सी दिन। अगला प्रश्न है कि गर्भावस्था में अतिरिक्त पोषण सुरक्षा करता है, गर्भावस्था में अतिरिक्त पोषण सुरक्षा करता है कौन? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शिशु की और माँ की दोनों, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। अगला है कि गर्भावस्था में कम क्रियाशील गर्भवती स्त्री को कितनी कैलोरी ऊर्जा अतिरिक्त आवश्यकता होती है? मतलब गर्भावस्था में कम क्रियाशील गर्भ जब गर्भवती स्त्री होती हो उसको कितनी कैलोरी ऊर्जा अतिरिक्त की आवश्यकता होती है? तो ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ कैलोरी। ओके, अगला प्रश्न है कि रेशेदार पदार्थ गर्भावस्था में एवं धात्री अवस्था में किस बीमारी को रोकते हैं? रेशेदार पदार्थ गर्भावस्था में एवं धात्री अवस्था में किस बीमारी को रोकते हैं? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कब्ज को। ठीक है, अगला कि कौन सा प्रकार भोजन के प्रारंभिक प्रकार से संबंधित नहीं है? ठीक है, तो वो है, ध्यान रखेंगे, पूरक आहार। कौन सा? पूरक आहार, सी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि पूरक आहार में प्रमुख रूप से ध्यान देना चाहिए किस चीज़ का? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी आप सभी के लिए, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पोषक तत्वों पर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि गर्भवती स्त्री के लिए वसा की आवश्यकता होती है, कितनी आवश्यकता होती है इन ऑप्शनों में से? होती है तीस ग्राम की। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन गर्भावस्था में पोषण के संदर्भ में सत्य नहीं है? तो वो है महिला के कुपोषण का प्रभाव गर्भ, ठीक है, गर्भस्थ शिशु पर नहीं पड़ता है, ये वाला सत्य नहीं, बाकी सब है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि गर्भावस्था में, ध्यान से सुनेंगे, गर्भावस्था में चयापचय की दर बढ़ जाती है, ठीक है, तो वही आपको बताना सामान्यतः कितने प्रतिशत, तो सामान्यतः जो बढ़ जाती है वो बढ़ जाती है दस से पच्चीस, ठीक है, दस से पच्चीस प्रतिशत बढ़ जाती है गर्भावस्था में, ठीक है, चयापचय की दर, ओके, चयापचय की दर बढ़ जाती है, ओके, याद रखेंगे। अगला कि गर्भावस्था में हार्मोन्स की क्या भूमिका होती है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें गर्भावस्था में, ठीक है, जो हार्मोन्स की भूमिका होती है या फिर रोल होता है वो होता है कि गोनेडोट्रोपिन हार्मोन से भ्रूण, ठीक है, भ्रूण के अंग विकसित होते हैं। सही उत्तर इसका हो जाएगा ए नंबर। गर्भावस्था, ठीक, गर्भवती महिला को, ठीक है, असंतुलित आहार लेना चाहिए, फिर कम आहार लेना चाहिए, या फिर केवल फल लेना चाहिए, क्या लेना चाहिए? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें गर्भवती महिला को संतुलित आहार लेना चाहिए, ना तो कम खाना खाना चाहिए, ना तो असंतुलित खाना खाना चाहिए, ना ही फल ही सिर्फ खा लेना चाहिए, एक संतुलित आहार खाना चाहिए, ध्यान रखेंगे। अगला कि एक महिला को गर्भावस्था में कितनी अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है, आप सभी को मालूम, कई बार प्रश्न आ चुका, तीन सौ की होती है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि गर्भावस्था में महिला को किस प्रकार का भोजन ग्रहण करना चाहिए, तो एक पौष्टिक और एक अच्छा खाना खाना चाहिए। शरीर में लोहे की पूर्ति के लिए गर्भवती स्त्री को निम्न में से क्या देना चाहिए, तो पालक देनी चाहिए अगर उसको लोहे की पूर्ति मतलब कि शरीर में आयरन की कमी होती है तो, ठीक है। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखेंगे। इसी तरह आपको बहुत सारे क्वेश्चंस वीडियो में देखने को मिलेंगे, करीब करीब सौ से भी ज़्यादा टॉप हंड्रेड क्वेश्चन से भी एबव क्वेश्चन है इस वीडियो, मतलब कि सौ से भी ज़्यादा क्वेश्चन है। और आगे जितने भी प्रश्न आएंगे उसके उत्तर उसके सामने आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि पहला ये प्रश्न है कि गर्भावस्था में होने वाला शारीरिक परिवर्तन, तो भैया सही उत्तर क्या हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा। और यहाँ पर लिखा भी है डी नंबर, ठीक है, तो डी नंबर का मतलब ये सही हो जाएगा। ओके, तो इसी तरह जितने भी प्रश्न हैं उसके सामने उसका उत्तर लिखा है, ठीक है, आप तैयार कर लीजिएगा। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए वीडियो को हम यहीं पर डिसकंटिन्यू करेंगे, ठीक है, और बाकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लीजिएगा। और ये जो पीडीएफ है इसको हम Telegram व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे वीडियो के साथ में, तो आप लोग तैयारी करते रहिएगा। और आपकी जानकारी के लिए बता दें ये हमारी वीडियो यूनिट नंबर थर्ड की है, first unit, second unit, third unit आज क्लियर ये भी हो गई, ठीक है। तो आप तैयारी करेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और जो मैं आपको बताना चाह रहा था ट्रिक कौन है, ठीक है, पास होने की, और टिप्स कौन सी, इसको जान लीजिए। उसके बाद ये जो कि मैं हर वीडियो के लास्ट में बता ही बता ही देता हूँ, ठीक है।
तो सबसे पहले जब आप परीक्षा देने जाएंगे, जैसे भी आपको पेपर मिलेगा, ठीक है, मतलब कि food nutrition and hygiene का पेपर मिलेगा, उसको आप लोग तुरंत पढ़ेंगे, ठीक है। पढ़ने के बाद, ठीक है, करीब करीब आप लोग जानते हैं कि सारे के सारे क्वेश्चन दिए जाएंगे, तो उसमें जो जो भी प्रश्न का उत्तर मालूम है, कुछ क्वेश्चन ऐसे आपको होंगे उसमें जिसमें से भाई पाँच क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन है, बारह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जिनके बारे में आपको कन्फर्म पता होगा कि भैया यही उत्तर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले उन सभी प्रश्नों का उत्तर दे दीजिएगा, दे दिया। उसके बाद जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ क्या करना है। जैसे ये प्रश्न है, गर्भावस्था के दौरान उत्पन्न होने वाला सामान्य कष्ट कौन सा है, इसका उत्तर आपको नहीं मालूम है, ठीक है, नहीं मालूम है ना, तो आपको सिंपल सा क्या करना है ना, क्वेश्चन को पढ़ना, उसके बाद लास्ट ऑप्शन जो दिया जाएगा डी नंबर, ठीक है, डी नंबर में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा उपयुक्त में सब, उपयुक्त में से सभी, या फिर इनमें से सभी, या फिर इनमें से सभी, या फिर उपर्युक्त में से सभी, ऐसे प्रश्न के ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको सिंपली यही वाला उत्तर सेलेक्ट करना है। जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा उस प्रश्न का उत्तर आपको डी वाला ऑप्शन जो होगा वही सिलेक्ट करना है, और वो ऑप्शन ज़्यादातर उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी होता है। जैसे कि ये क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा, डी होगा। और आपकी भी परीक्षा में इसी तरह जितने भी प्रश्न होंगे जिसका भी उत्तर आपको नहीं मालूम होगा उसका लास्ट ही वाला सिलेक्ट करिएगा। और ठीक है, इस बात को ध्यान में रख लीजिए क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है, ठीक है। काफ़ी सारे, बहुत सारे जो छात्र हैं वो ये ट्रिक अपना के पास हो गए, आप भी पास हो जाएंगे। और, और अगला जो पॉइंट है आपको ध्यान रखना है कि सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आना, कोई प्रश्न छोड़ना नहीं है क्योंकि कोई भी माइनस मार्किंग नहीं है, इस बात को ध्यान रखेंगे आप सभी, ठीक है। इस प्रक्रिया को अपना के जाएंगे परीक्षा में तो पास तो हो ही जाएंगे, ठीक है, इस बात की तो गारंटी है। बाकी ये पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। कोई क्वेश्चन है तो जरूर पूछें। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।